नमस्कार कहते हैं जो पानी से नहाएगा वहें लिवास बदलेगा और जो पसीने से नहाएगा वहें इतिहास बदलेगा जी हां मेरा नाम महेश सैनी है और मैं निदेशक हूँ डिरेक्टर हूँ आरेस्टी स्कूल इसकीम नमबर दस अलवर्स आज हम मौजूद हैं इंट्रिव्यू की एक ऐसी स्रंखला में कि जो अपने आप में बेहत अनोखी है और विध्यारतियों अभी भावकों में और आस पास के आने को विध्यालों में बड़ी ही लोग प्रिया है मैं बात कर रहा हूँ और शायद आप लोग चांते भी है लंच विद डाइरेक्टर सर जी हाँ लंच विद डाइरेक्टर सर 7.0 के अंदर आज हम लोग मौजूद हैं इस कड़ी के अंदर एक शांदार इंट्रिवू के साथ लंच विद डाइरेक्टर सर एक ऐसी स्कीम है आरेसी स्कूल की जिसमें बच्चे की परतिभा को मंच परदान करने के लिए बच्चे ने जो एक्जाम्स के अंदर महनत करी है उसे तराशने के लिए उसे पुरुष्करत करने के लिए हम लोग बच्चों को अलग-अलग जगयों पर अलवर के अलग-अलग स्थानों पर ले जा करके हम लोग लंच देते हैं वहां उनके साथ बात करते हैं बाचित करते हैं इंट्रिव शूट करते हैं और बच्चे के उत्साह को बढ़ाने का प्रियास करते हैं ताकि बच्चा को confidence level high हो मंच परदान करते हैं ताकि बच्चे अपनी बात को सभी के सामने बिल्कुल बेजीजक हो करके without hesitation के रख सके आरसी अपने हर बच्चे के अंदर ऐसी परतिवा को विक्सित करती हैं बच्चों में स्वच परतिश परदा जागरत हो सके परिक्षाओं को ले करके परिक्षाओं का भेना हो पढ़ाई को enjoy के साथ पढ़े ना कि दबाव और pressure के साथ ले क्योंकि मेरे ऐसा मानने है जब बहुत ज़्यादा pressure से आप शिक्षा लेते हो और मिलाते हैं हमारी प्यारी बिटिगा से सबसे पहले बिटि आपका स्वागत है इस वीडियो क अंदर इस इंट्रवी के अंदर आपका नेम बताए सब को My name is Preeti पreeti पreeti आपके पिता जी का नेम क्या है My father's name is Mr. लॉषणार Very good आपकी माता जी का नेम? मैं माता स्लेवी विशी सप्टा वीड़ी सबसे पहले बच्ची के अभिभावों को बहुत बहुत शुप काम ले आपकी बच्ची बहुत प्रतिबावाल है और महनत करके एक्जाम के अंदर यहां तक इस मंचे तक पहुची है तो आप बधाई के पात रहें और साथ में बिटिया आप भी बधाई के पात रहें सबसे पहले लंच्वी डाइक्टर सर में जब यह वीडियो अनाउंस वा कि आपका सेलेक्शन हुआ है तो आपकी वो खुशी क्या थी? वो बताएं सभी को अच्छा लगता है और यह बहुत कैजूल इंटर्वू है बिल्कुर रिलैक्स हो करके सब को बताएं खुद का नाम आता है अच्छा कोई कॉम्प्लिमेंट जब आप लंच्वी डाइक्टर सर में तो आप फैमिली के तरफ से क्या कोई कॉम्प्लिमेंट मिलता है मैंनत करें क्लास के बच्चे क्या कहते है जब आप उनको यह सारा एक्स्पिरिंस बताते हैं तो वो क्या कहते है हमें भी आने का मोका दिया अच्छा हमें भी आने का मोका दिया ऐसा बोलते है आप भी मैनत करें आप भी आ सकते हो तो कभी आप से पूछते है फोर्मूला की पढ़ने का क्या तरीका है प्रिति हमें कुस टॉपिक बता दो कैसे करते हो आप ये सारी चीजे ताक कि हम भी आ सके पूछते हैं यह बहुत अच्छी पहल होती है कि जितना प्रसारित किया जाए ज्यान की उतनी व्रद्धी होती है बलकि ऐसा नहीं सोते हैं ज्यान मैं फस्त आगे तो बस महीं आना चाहिए बलकि उन्हें अच्छा आप अपने क्लास के बच्चों को ये बात बताते हो कि आपको ऐसे जाने चाहिए टीचर्ष की बात को वेरी बड़ा से पूछते हैं बच्चे आपसे मैं अधेश तो नहीं चलाते रहाए लइने अपट जो आपको अच्छी लगती हो वेरी गुड शाबास देखो बच्ची ने क्या कहा मैं बता देता हूँ कितनी अच्छी बाती है और सभी को जाननी चाहिए कि जब इसने फर्स टाइम स्कूल में एडमिशन लिया तो अक्सर ये बहुत लोग बोलते हैं कि आपका स्कूल छोटा है मैं आपसे कहता हूँ इसकूल छोटा है बड़ा नहीं होता है वहाँ कि शिक्षा कितनी बड़ी है ये डिपेंड करता है वहाँ कि व्यवस्ता है कितनी अच्छी है वहाँ वो सब मिलता है जो एक बहुत बड़े इसकूल में मिलता नहीं है जरूरी नहीं है इन्फरस्ट्रेक इसके लिए कोई यह कोई क्राइटेरिय नहीं होता है कि जो बहुत बड़े विशाल स्कूल में पढ़ता है वही शिक्षित होगा किसने कह दिया यह सैटिफिके यह गलत अवधारना है बच्ची निस अवधारना को गलत सिद्ध किया है कि इनके साथ की कोई बच्ची थी उसन स्कूल में आना है एड्मिशन ले रहे क्योंकि मेरी स्कूल में मैं फ़र्स्ट भी आती हूं तो मुझे कोई ऐसा प्राइज नहीं मिलता है तो कहते हैं यह तो सच है इनके इस बात के पर मुझे पंतिया याद आ रही है यह तो सच है कि जरा वक्त लगा देते हैं लोग गर संस्था की भी तारिफ करते हैं तो बिटिया बहुत अच्छा आपने अपनी मेहनत से उसकी सोच बदले और यह इसी उसी बच्ची के नहीं अनेकों विध्यारतियों की सोच बदलने वाला यह मेरा मैसिज हो सकता है इसलिए आरसी वे संस्था ने जहां बच्चों के सपनों को पुरी सिद्धत, पुरी निस्था के साथ, पुरी टीम मिल करके, एकाकार हो करके उन्हें सिद्ध करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ती हैं तो पुन्हें आपको बिटा शुब काम नहीं और सभी बच्चों को क्या मैसिज देना चाहते हो लास्क में वेरी गूड, वह यहनत आप लोग बहुत करते हो, तब यहां तक आप आते हो, वरना कितने ही लोग है जो रह गए सेलेक्शन होने से, तो थेंक्यू, मुझे दीजिए इजाजत, अगले इंट्रिव के लिए, जय हिन, जय आरसी, पुन्हें मुखातिव होंगे आपसे, नई स्रंकला के अंद जय हिन, जय आरसी, आरसी का सपना हर बच्चा वैस्थो अपना